दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके instagram से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों instagram पर एक प्रॉब्लम फेस हो रही है। जब भी आप कोई वीडियो को पोस्ट करने की कोशिश करते हैं तो गाइज आपके सामने कुछ इस तरह का ये एरर आ जाता है, video can't be posted. तो गाइज अगर आप भी फेस करते हैं इस तरह की प्रॉब्लम तो आपको इसका सॉल्यूशन किस तरह से करना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो आपको हमारे साथ इस वीडियो में एंड तक बने रहना है, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो ज़्यादा समय नहीं गंवाते हैं, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आपको बताते हैं किस प्रकार आप इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें यहाँ से बिल्कुल बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद जो हमारा instagram है उसको हमें ओपन कर लेना है। जैसे हमारा instagram ओपन होता है, बॉटम पर हमें जो प्रोफाइल पिक शो होती है हमें इस पर क्लिक कर देना है। फिर हमें राइट साइड में ऊपर की तरफ तीन लाइन शो हो जाती है, हमें इन पर टैप कर देना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों इस तरह का इंटरफेस जब आपके सामने आ जाता है तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, बिल्कुल ही लास्ट में आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है, वेबसाइट परमिशन, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको ब्राउजर सेटिंग पर क्लिक कर देना है। और यहाँ से दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है क्लियर कुकीज़ एंड कैचेज, तो आपको इस पर टैप करना और यहाँ से कर देना है क्लियर ब्राउजिंग डाटा। तो गाइस जैसे ही आप यहाँ से क्लियर ब्राउजिंग डाटा कर देंगे उसके बाद आपको यहाँ से बिल्कुल बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद अब आपको क्या करना है, जो आपके फ़ोन की सेटिंग है इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाना है और यहाँ पर ऐप्स वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है, मैनेज ऐप्स पर टैप कर देना है। जिसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ एक सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है instagram. तो instagram वाली एप्लीकेशन जैसे ही आपके सामने आएगी तो आपको इस पर टैप कर देना है, जिसके बाद एक नया इंटरफेस निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, force stop, uninstall, clear data. आपको क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, पहले तो करना है क्लियर कैच, उसके बाद इसका कर देना है क्लियर ऑल डाटा। लेकिन गाइस इस स्टेप को फॉलो करने से पहले आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो दोस्तों जो आप ये वीडियो पोस्ट कर रहे हैं ये यहाँ से डिलीट होने वाली है, और दूसरा दोस्तों अगर आपके ड्राफ्ट वगैरह के अंदर कोई रील्स पड़ी है वो भी डिलीट हो जाएगी। और उसके साथ ही दोस्तों आपको एक चीज़ का और ध्यान रख लेना है, आपको अपने यूजर नेम और पासवर्ड का याद रखना जरूरी है, क्योंकि गाइस इस स्टेप के बाद जब आप अपने instagram को ओपन करने के लिए जाएंगे तो आपको दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। उसके लिए आपको यूजर नेम और पासवर्ड याद रहना जरूरी है। अगर दोस्तों आपके पास आपका यूजर नेम और पासवर्ड है तभी आप इस स्टेप को फॉलो करिएगा। देखिए दोस्तों इस स्टेप को फॉलो कर लेने के बाद अब आपको क्या कर लेना है, बिल्कुल बैक आना है। बैक आ जाने के बाद आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है instagram. तो यहाँ पर आपको instagram की एक अपडेट देखने को मिल जाती है, तो यहाँ से आपको अपने instagram को अपडेट कर लेना है। जैसे ही यहाँ से आप अपने instagram को अपडेट करेंगे तो बिल्कुल बैक आना है, बैकग्राउंड से आपको अपने instagram को क्लोज कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपको अपने instagram को ओपन करना है, जहाँ से क्या जो आपकी ये प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन ईजिली हो जाता है। आपको वो वीडियो दोबारा से अपलोड कर देनी है। तो गाइस इस तरह से जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाएगा और आपकी जो वीडियो है वो भी ईजिली अपलोड हो जाएगी। तो गाइस आज वाली इस वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।